हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। स्वागत है एक बार फिर से आपका एक नए वीडियो में। मेरा नाम है पंकज। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में बहुत सारी आपको अच्छी अच्छी जानकारी भी मिलने वाली है। साथ में जो पिछले वीडियो में हमने दो क्वेश्चन किए थे, उनका जिन्होंने आंसर सही दिया था उसमें से दो लोगों का जो विनर है उनका भी नाम इसमें बताएंगे वीडियो में, और साथ में दो क्वेश्चन भी आपको वीडियो में मिलेंगे, तो उनका आप ज़रूर जवाब दीजिएगा। हो सकता है कि अगला नंबर आपका हो विनर बनने का। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यह जो आज आपको हम पौधा दिखाने जा रहे हैं, ये हमारे घर में बहुत सारे पौधे लगे हुए थे। हमने पिछले जब लटजीरा का वीडियो हमने दिया था उसमें आपको बताया भी था कि हम जल्दी इसका वीडियो देंगे। तो देखिए, इधर हमारी गार्डनिंग की तैयारी चल रही है। यहाँ पर हम कुछ नए पौधे जो अभी फरवरी में हम लगाने वाले हैं, टमाटर, मिर्च, बैंगन और खीरा, ककड़ी, कद्दू, पेठा जो भी लगाने वाले हैं, उन सब के लिए हम मिट्टी एक साथ तैयार कर रहे हैं। तो वो आपको वीडियो जल्दी ही देंगे। तो ये देखिए, ये makoy जो है बहुत सारी खड़ी हुई है इधर और बहुत अच्छी हेल्थ हेल्दी चल रही है, जबकि इसमें ना तो सिंचाई करी गई है, ना तो यहाँ पर कोई खाद डाली गई है, ना कोई दवा डाली गई है। फिर भी देखिए, जंगली पौधा होता है, बहुत ही अच्छे से पनपता है, बिना कोई देखरेख के बहुत अच्छे अच्छी तरह से चल जाता है। और इसका जो नाम है वो उसको makoy बोलते हैं हमारे यहाँ। आपके यहाँ जो बोलते हैं वो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। और इस makoy का जो नाम होता है, बॉटनिकल नेम जो होता है वो होता है सोलेनम नाइग्रम। और इसका परिवार जो होता है, कुल होता है सोलेनेसी कुल होता है। और इसके परिवार में बहुत सारे पौधे और आते हैं, जैसे टमाटर हो या मिर्च है, बैंगन है, इस तरीके के जो पौधे होते हैं वो भी इसी की फैमिली के पौधे हैं। तो ये के जो फल होते हैं इनको आप आसानी से खा सकते हैं, लेकिन कच्चे फल बहुत ही कसैले होते हैं, बहुत तीखे होते हैं। जो पके फल होते हैं बिल्कुल काले हो जाते हैं, उनको खाएंगे तो बहुत ही हेल्दी होते हैं वो। और उनकी मात्रा जो खाने की होती है वो आप एक मुट्ठी खा सकते हैं, सुबह एक मुट्ठी शाम को, यानी आप पंद्रह से बीस ग्राम आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, पंद्रह से बीस ग्राम आप फल इसके पके हुए खा सकते हैं। और ये देखिए, अभी कच्चे फल इसमें लग रहे हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कि इसके फ़ायदे क्या-क्या होते हैं और कैसे यह पौधा बहुत ही रामबाण तरीके से काम करता है। बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं लीवर की समस्या से, तो लीवर की समस्या के लिए बहुत ही रामबाण काम करता है। इसकी देखिए, इस तरीके की कोमल कोमल जो पत्तियां होती हैं इनको आप साग बना के खा सकते हैं, जैसे आप मूली का पत्तों का साग बनाते हैं या पालक बनाते हैं, वैसे ही इसका भी साग बनता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। आप एक बार बनाकर देखेंगे तो आप, लेकिन बहुत ज़्यादा मात्रा में मत खाइएगा, आप थोड़ा-थोड़ा खाएंगे तो आपको बहुत बड़ा बेनिफिट मिलेगा। और दोस्तों, लीवर में सूजन आ जाती है जब, तो बहुत दिक्कतें होती हैं। लीवर गड़बड़ होने से आंखों में पीलापन हो जाता है, सूजन हो जाती है, या आपको पीलिया हो तो इसका साग ज़रूर बनाकर खाएं। और ये पेट को भी साफ़ करता है। इसके अगर आप फल खाते हैं पके हुए तो पेट को बहुत अच्छे से आंतों की सफाई करता है।
और अगर जो दाने होते हैं वो आपको काले काले अभी देखिए लग रहे हैं, लेकिन जल्दी ही पकने लगते हैं और पकने के बाद आप इनको खा, खाइएगा। कच्चे खाएंगे तो अच्छे भी नहीं लगते हैं और चिड़िया बहुत खाती है इसके जो पके फल होते हैं। ये देखिए पत्तियां बहुत ही कोमल होती हैं और इनका जो साग है वो बहुत टेस्टी बनता है। और आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो कैसे इसका साग बनता है वो आप देख लीजिएगा। दोस्तों यह बिल्कुल जंगली पौधा होता है और लगभग पूरा साल मिलता है, पर जाड़े के मौसम में जब हम हमारे गांव में तो इसकी पूरी खेती होती है, कमर्शियल लेवल पर खेती होती है। आ, हमने कई महीनों पहले आपको वीडियो दिया भी था, पिछले साल वीडियो दिया था जिसमें पूरी makoy ki kheti हमने बताई थी। और इसकी जो ट्रांसप्लांटिंग है, पौधे की जो रोपाई है वो हमारे यहाँ अक्टूबर नवंबर में होती है और फरवरी मार्च तक इसकी फलों की तुड़ाई स्टार्ट हो जाती है। तो आप कमर जब भी आप पौधा लगाएं तो पौधे को आप कहीं से भी उठा उखाड़ के ला सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा अक्टूबर नवंबर में हर जगह आपको उगे हुए पौधे मिलेंगे। तो जहाँ से आपको मिल जाए वो पौधा आप घर में लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छे से चलते हैं पौधे ये। अक्टूबर नवंबर में या दिसंबर तक कभी भी आप लगाएं तो ये पौधा आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसको कोई देख रेख करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और हमारे यहाँ इसकी कमर्शियल खेती होती है। इसकी जो जो फल होते हैं उनको तोड़ के बेचा जाता है। साथ में जो ये पौधा होता है, जब इस हार्वेस्टिंग हो जाती है इसकी फलों की, तब इन इसके जो पौधे होते हैं उनको काट के कुट्टी काटने वाली मशीन में काट लिया जाता है और वो भी पंद्रह से बीस रुपए किलो सुखा करके लकड़ी इसकी बिक जाती है, क्योंकि इसका बहुत सारी मेडिसिन में इसका यूज़ किया जाता है। और ये जो है कुछ डायबिटीज़ के जो दवाएं बनती है उसमें भी प्रयोग की जाती है। चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं कि पिछली वीडियो के हमारे दो विनर कौन कौन से हैं। अब पहले जो हमारे विनर हैं वो हैं गार्डनिंग विद राजबीर। तो आपको बहुत बहुत बधाई, आपने बहुत ही सही जवाब दिए हैं और जो कमेंट पिकर ऐप है उसके माध्यम से आप विनर बने हैं, तो आपको बहुत बहुत बधाई। और आप इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना व्हाट्सएप नंबर या कोई भी नंबर आप ज़रूर दीजिएगा जिसमें आप अपना पता लिख दीजिएगा। और चलिए अब दूसरे जो विजेता हैं वो हैं प्रतीक एस। इनका पूरा नाम तो नहीं लिखा है लेकिन प्रतीक एस लिखा हुआ है। तो आप भी कमेंट पिकर ऐप के माध्यम से पिछले वीडियो के हमारे विनर बने हैं, तो आपको भी बहुत बहुत बधाई। और आप भी अपना एड्रेस और मोबाइल नंबर जो भी है आप हमसे कांटेक्ट कर लीजिएगा इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में। तो चलिए अब जब बारी है दो नए क्वेश्चन की इस वीडियो के जो आज के सवाल हैं। तो पहला सवाल ये है कि makoy के पके फलों की कितनी मात्रा में खाना फ़ायदेमंद रहता है, यानी कितनी मात्रा फलों की हम पके फलों की खा सकते हैं जो हमें नुकसान भी ना करे। और दूसरा सवाल ये है कि makoy के पौधे को लगाने का उचित समय क्या होता है अगर हम खेती करना चाहते हैं या फिर गमलों में लगाना चाहते हैं। तो ये दो सवाल हैं, इन दोनों सवालों का सही जवाब देने वाले को मिलेगा फिर से पांच सब्जियों के फ्री में बीज उनके घर तक को बाई कोरियर। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आने वाला हमारा हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।